हेलो डियर स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, ये Class 5 का कंप्यूटर बुक है, चैप्टर 1 है और इस चैप्टर का नाम है BasicsOfComputer. कंप्यूटर की मूलभूत बातें जो है उसके बारे में यहाँ पे बतलाया गया है। तो मैं आप लोगों को कम्प्लीटली चैप्टर पढ़कर लाइन बाय लाइन नहीं बतला पाऊँगा। आ, मैं आपको इसमें कुछ जो ज़रूरी बातें हैं वो बतला दूंगा और अंत में इसका क्वेश्चन आंसर, इसका सोल्यूशन जो है मैं वो दे दूंगा। तो यहाँ पे जैसा कि बतला रहा है, children you all must beware of the fact that human beings are prone to change in life and at every instant human. यहाँ पे बतला रहा है कि शुरू से ही मनुष्य जो है अपने जीवन को सुधारने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए वो टेक्नोलॉजी का सहारा लिया हुआ है, कई तरह के टेक्नोलॉजी का मदद लिया है और अपने जीवन को सुधारा है, जिसमें से एक कंप्यूटर है। Such an area is of computer and its technology. Computer है और उसका तकनीक है, किस तकनीक से कंप्यूटर बना। The invention of information machine, computer and remarkable advancement in its technology. यहाँ पे किस तरह से कंप्यूटर का उदय हुआ, किस तरह से बना, टेक्नोलॉजी कैसे विकसित हुआ, उसके बारे में यहाँ पे दिया हुआ है और उसको पढ़ना हमारे लिए काफ़ी दिलचस्प होगा। ये एक स्टोरी के जैसा होगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये कंप्यूटर का पिक्चर है। कंप्यूटर में चार पांच चीज़ें जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, जैसे कि ये स्क्रीन हो गया जिसको मॉनिटर बोला जाता है, और ये सीपीयू हो गया, ये कीबोर्ड, ये माउस हो गया, और इसके साथ में एक यूपीएस रहता है क्योंकि वो होना काफ़ी ज़रूरी है। इस तरह से इसके अलावा और बहुत सारे डिवाइस इससे जुड़े हुए रहते हैं जो कि इसके साथ मिलकर काम करते हैं। A computer is called as an electronic device that converts raw data into meaningful information. Computer जो है वो एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, बिजली से चलने वाला यंत्र है और यह रॉ मटेरियल को जो भी इंफॉर्मेशन हम उसको देते हैं तो उसको एक अर्थपूर्ण भाव में उसको हमारे सामने निकाल कर दे देता है वो। It has many unique features because of which it is begin applied in many fields to generate different types of solution. Computer में यूनिक फीचर्स मतलब अद्भुत विशेषताएं होती है और यह कई क्षेत्र में काम कर सकता है आसानी से, तो इसीलिए ये यूनिक मशीन है। और कंप्यूटर का यहाँ पे शॉर्ट में बतलाया गया है, फुल फॉर्म बतलाया गया है, C O common multipurpose utility terminal, मतलब एक ऐसा यंत्र जिसके द्वारा एक साथ हम कई सारे काम सही सही रूप में कर सकते हैं। इस तरह से इसको हम समझ सकते हैं। यहाँ आगे दिया हुआ है, but have you ever analysed about its characteristics that make it to do so.
लेकिन इसका जो है कई सारा फीचर्स है, कैरेक्टरिस्ट मतलब कई सारा इसका विशेषताएं हैं। लेट्स हैव टू लुक, यहाँ पे हम लोग देखते हैं इसका क्या विशेषताएं हैं। सबसे पहला विशेषता दिया हुआ है स्पीड, मतलब ये काफ़ी स्पीड में काम करता है। उसके बाद यहाँ पे इसको मैं डिटेल में नहीं पढ़ूंगा, एक लाइन बतला देता हूँ। Computer work at a very high speed, it is much faster in comparison with human beings, मतलब ये काफ़ी स्पीड में काम करता है, आदमी के मुकाबले कई गुना स्पीड से ये काम करता है। उसके बाद डिलीजेंस दिया हुआ है, इसका मतलब क्या होता है, यहाँ पे लिखा हुआ है computer never gets tired and can work efficiently for hours at a stretch unless and until there is a technical fault. Computer बिना थके लंबे समय तक काम कर सकता है जब तक कि उसमें कोई टेक्निकल फॉल्ट नहीं आ जाए। उसके बाद वर्सैटिलिटी, इसका मतलब क्या होता है, ये computer can perform multiple kinds of jobs, मतलब एक साथ ये कई काम को कर सकता है। कंप्यूटर में हम लोग जब काम करते हैं तो उसमें कई सारा विंडो खोल के उसको मिनिमाइज कर देते हैं, उसमें भी काम चल रहा है, इसमें भी काम चल रहा है, इस तरह से करके हम लोग उसको छोड़ देते हैं और एक साथ कई सारा काम होते रहता है। उसके बाद एक्यूरेसी दिया हुआ है। एक्यूरेसी का मतलब होता है कि कंप्यूटर कभी भी मिस्टेक, गलती नहीं करता है। Computer is an accurate machine, यह बिल्कुल ही सही तरीके से काम करने वाला मशीन है। It never makes mistake and work exactly according to the instruction given to it. ये किसी भी स्थिति में गलती नहीं करता है, ये जिस तरह का हम उसमें इनपुट डालेंगे उस तरह का वो आउटपुट देगा। हो सकता है कि हमसे गलती हो जाए उसको इनपुट करने में, तभी वो गलत आंसर, तो वो भी, वो भी गलत नहीं रहता है, क्योंकि इनपुट जैसा रहता है वैसा ही वो आउटपुट देता है। उसके आगे दिया हुआ हाई स्टोरेज कैपेसिटी, उसमें बहुत जगह होता है, मेमोरी होता है उसका। Computer has a very huge memory space, it can store huge amount of data. तो ये बहुत बड़े मात्रा में ये डाटा को अपने अंदर सेव करके रख सकता है। उसके बाद सेक्रेसी, ये computer can also act like a safe vault, मतलब सेक्रेसी मतलब सिक्योरिटी हो गया। तो इसके अंदर जो भी फाइल हम रखते हैं उसको हम इस तरह से क्लोज करके रख सकते हैं, उसमें पासवर्ड वगैरह लगा सकते हैं कि सिर्फ उसको हम देख सकते हैं और कोई नहीं देख सकता। अगर हम ऐसा चाहते हैं तो ऐसा होगा। उसके बाद कैलकुलेटिव, कैलकुलेटिव कैलकुलेशन करने का भी काम इसका है। A computer can do any type of vast calculation, बड़ा से बड़ा कैलकुलेशन है उसको वो सॉल्व कर देता है। इस तरह से कंप्यूटर का ये कैरेक्टरिस्टिक हो गया। सो ये computer can be define as, इस, इसीलिए कंप्यूटर को हम लोग इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं। तो कंप्यूटर किसे कहते हैं, स्पेशली ये यहाँ पे दिया हुआ है, इसको हम इस तरह से डिफाइन कर सकते हैं। उसके बाद आगे दिया हुआ है कि कंप्यूटर किस तरह से वर्क करता है। वर्किंग ऑफ कंप्यूटर, तो कंप्यूटर को जो हम, अ, इंस्ट्रक्शन देते हैं उसको इनपुट कहा जाता है, और उसके बाद उसके अंदर जो है प्रोसेसिंग होता है, प्रोसेसिंग होता है, उसके बाद वो आउटपुट देता है हम लोगों को। तो आउटपुट, आउटपुट मशीन जो रहता है उसके द्वारा, या तो हम मॉनिटर के द्वारा देख सकते हैं, या आउटपुट हो गया जैसे कि प्रिंटर हो गया उसके द्वारा हम लोग देख सकते हैं। इस तरह से ये आउटपुट देता है। तो यहाँ पे जो इनपुट, प्रोसेसिंग और आउटपुट जो दिया हुआ है उसी के बारे में यहाँ पे नीचे में लिखा हुआ है। आउटपुट हो गया, यहाँ पे इनपुट दिया हुआ है। इनपुट किसे कहते हैं? Input means feeding of raw data into the computer. Computer में जो हम इंस्ट्रक्शन देते हैं उसी को रॉ डाटा कहा जाता है। तो इनपुट करने का कई सारा मशीन रहता है, मतलब डिवाइस रहता है जो उससे जुड़ा हुआ रहता है। Input device like keyboard, mouse, scanner etc. इसके अलावा और भी होता है। प्रोसेसिंग होता है, प्रोसेसिंग के लिए सीपीयू जो होता है वही मेन डिवाइस है, सीपीयू में ही सारा प्रोसेसिंग होता है। उसके बाद हम लोगों को आउटपुट मिलता है। तो यहाँ पे सीपीयू का कुछ, अ, अंदर का भाग के बारे में बतलाया हुआ है। अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट, इसको शॉर्ट में ए एल यू कहते हैं, कंट्रोल यूनिट यू कहते हैं और मेमोरी यूनिट एम यू कहते हैं। और इसको सी पी यू को फुल फॉर्म में सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कहते हैं। ये आउटपुट हो गया, ये इनपुट हो गया, इनपुट इधर से दिए, ये प्रोसेसिंग हुआ और यहाँ से हमको आउटपुट मिल गया। इस तरह से growth and development of computer, किस तरह से कंप्यूटर डेवलप किया, मतलब इसकी उत्पत्ति किस प्रकार से हुआ, इसके बारे में यहाँ पे इसका हिस्ट्री कुछ दिया हुआ है। Computer of today is an outcome of the development of different calculating methodologies and devices of the past. जो कंप्यूटर हम लोग आज के समय में यूज कर रहे हैं तो वही कंप्यूटर जो है वो पुराने ज़माने का जो कंप्यूटर है वही डेवलप होके वो हमारे पास आया हुआ है। तो इस तरह से बतला रहा है प्री हिस्ट्री पीरियड, तो उसका जो हिस्ट्री है पहले का उसके बारे में थोड़ा हम लोगों को जानना आवश्यक है। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या दिया हुआ है, with the advancement of human mind number system develop about 5000 years ago which has helped man in counting and doing calculation. 5000 वर्ष पूर्व ही मनुष्यों को ऐसा लगा कि कुछ होना चाहिए जो कैलकुलेट हम कर रहे हैं, जो, अ, हिसाब किताब लगा रहे हैं, वो जो है उसका हम आसानी से जल्दी कर लें। तो इस तरह से तो उसी समय से मनुष्य के माइंड में ये चल रहा था। The develop calculating और computing device being with the invention of abacus in 3000 BC. तो इसी को लेकर डेवलपमेंट, कैलकुलेटिंग डेवलपमेंट को लेकर 3000 वर्ष पूर्व, तो ईसा पूर्व की बात कर रहा है, उसी समय एक कुछ बनाया गया था मशीन जैसा, तो उसको नाम दिया गया था abacus. Calculator and computer were assumed as synonyms. यहाँ पे बतला रहा है कि कैलकुलेटर और कंप्यूटर उस समय एक ही चीज़ को समझा जाता था, उसी कैलकुलेटिंग मशीन बोल सकते हैं या कंप्यूटर बोल सकते हैं। तो अबाकस सबसे फर्स्ट में दिया हुआ है, इसके बारे में थोड़ा सा जानकारी यहाँ पे दिया हुआ है, आप इसको पढ़ लेंगे, लेकिन थोड़ा सा मैं बतला देता हूँ। This device was first invented by the Egyptian and later it was developed by the Chinese and Japanese. ये जो मशीन है ये इसी का नाम है अबाकस। तो इस मशीन को एक व्यक्ति ने बनाया था जो इजिप्ट में रहता था, इजिप्टियन था वो। तो इसी मशीन को फिर डेवलप करके चाइनीज, चाइना मतलब चाइना के लोगों ने बनाया और फिर जापान के लोगों ने, जापानीज लोगों ने भी बनाया। It is said that abacus, और इसको अबाकस कहा गया। ये एक कैलकुलेटिंग मशीन था और दुनिया का सबसे पहला कैलकुलेटिंग मशीन था। यहाँ पे दिया हुआ है नेपियर्स बोन्स, और ये एक डिवाइस है, ये भी कैलकुलेटिंग डिवाइस है। ड्यूरिंग 1617, मतलब 1617 के दौरान जॉन नेपियर इन्वेंटेड, ये इस व्यक्ति का नाम है जॉन नेपियर, उसी के नाम से इस डिवाइस का नाम रखा गया है। ये एक कैलकुलेटिंग डिवाइस था और इसमें मल्टीप्लिकेशन और डिवीज़न इसको कैलकुलेट किया जाता था। और ये बोन्स से बना हुआ था, जिसके वजह से इस डिवाइस का नाम उसके नाम और बोन्स दोनों को मिलाकर रखा गया। इस तरह का एक मशीन था जो कि अबाकस के बाद बना और ये नैपियर जो है ये आदमी है, ये है, और इस तरह का ये बोर्ड था, इस तरह का मशीन बना हुआ था। उसके बाद आया Pascaline adding machine, Pascaline adding machine. अब यहाँ पे ये भी, अ, डिवाइस है। अब पास्कलाइन नाम का व्यक्ति इसको बनाया, पास्कलाइन नाम का व्यक्ति नहीं है, एक्चुअली इसका नाम है ब्लेज पास्कल। तो उसी तरह का नाम डिवाइस का भी रखा गया। तो ये कब बनाया गया? 1642 ईस्वी में, 1642। और ये एक फ्रेंच मैथमेटिशियन था, इन्होंने बनाया इसको और इसका नाम रखा गया Pascaline. It was made up of wheels and gears that were connected together and could perform adding and subtraction by rotating the wheels. उसमें कुछ चक्के लगे हुए थे और गियर था उसमें, तो जब उसमें कैलकुलेट किया जाता था तो वे चक्के चलने लगते थे और फिर उसका रिजल्ट जो है वो मशीन से हमको मिल जाता था। इस तरह का यहाँ पे जो मशीन दिया हुआ है इसमें कुछ चक्री लगा हुआ है, आप देख रहे हैं। इस तरह का ये मशीन था और ब्लेज पास्कल ये व्यक्ति है। इसके आगे दिया हुआ है जैक्वार्ड लूम, ये भी एक डिवाइस है, तो जैक्वार्ड संभवतः उसके नाम से दिया हुआ है। तो ये 1801 से 5 के बीच में काम किया था जोसेफ जे जैक्वार्ड, यहाँ पे इसका नाम दिया गया है। अपने नाम से ही अपने डिवाइस का नाम भी इन लोग रखा करते थे। ये एक फ्रेंच टेक्सटाइल मैन्युफैक्चरर, मतलब ये एक बहुत बड़ा टेक्सटाइल कपड़े का मील का मालिक होगा, तो इन्होंने बनाया था इस डिवाइस को। और इसमें क्या है, developed the means of controlling the weaving needle of loom by using punched card. उसमें कुछ पंच कार्ड, कार्ड था, यहाँ पे देख रहे हैं ये जो है, और उसमें नीडल लगा हुआ था, वो नीडल उसके अंदर जाया करता था। वो नीडल पंच कार्ड से उसके बीच में से होते हुए, उसमें छेदा था, उसमें उसके बीच में से होते हुए कई जगहों से वो पास होता था। The Jacquard's loom showed a method as to how to store information on punched card at that time. उस समय जैक्वार्ड लूम जो मशीन बना हुआ था, तो पंच कार्ड जो उस समय बनाया हुआ था उसके अंदर किस प्रकार से हम ज़्यादा से ज़्यादा डाटा स्टोर करके रख सकते हैं, तो उस समय वही चीज़ पंच कार्ड बना हुआ था, उसी में डाटा स्टोर रहता था। इसके बाद आ गया चार्ल्स बेबेज, जिसको कंप्यूटर का फादर कहा जाता है। Charles Babbage was an English mathematician in 1822। Charles Babbage अंग्रेजी का मैथमेटिशियन था, जो कि 1822 ईस्वी में उन्होंने एक मशीन डिजाइन किया जिसका नाम था डिफरेंस इंजन। इसी तरह का एक मशीन बनाने का वो भी प्रयास कर रहे थे।
तो एक मशीन बनाया जिसका नाम था difference engine. It purpose was meant for calculating and making mathematical. वे चाहते थे कि इसके द्वारा मैथमेटिक्स प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए और जितने भी कैलकुलेटिंग हिसाब किताब है वो सारा हो जाए। But the technology at that time was not so advance. लेकिन जिस समय वो बनाए उस समय वो एडवांस नहीं था, मतलब उस तरह की मशीन्स बन चुकी थी। So this engine could not be made properly and hence Babbage had to give up his project. तो इसीलिए उस प्रोजेक्ट पे उन्होंने लंबे समय तक काम नहीं किया और उसको बीच में ही छोड़ दिए। और उस समय जब छोड़ दिए, spending a huge amount of money and time, तो उस समय तक वो बहुत उसमें खर्चा कर चुके थे और बहुत अपना समय भी लगा चुके थे। लेकिन उसके बाद फिर जो है 1833 से 34 में Charles Babbage design another machine which worked with the help of steam power. उसके बाद उन्होंने एक दूसरा मशीन बनाया जो कि स्टीम पावर के द्वारा, मतलब बिजली के द्वारा वो वर्क किया करता था। ही नेम्ड इट एज, उन्होंने उसका नाम रखा analytic engine. Analytical engine is said to be the first automatic general purpose digital computing device. ये पहला ऐसा मशीन था जो डिजिटल रूप से कंप्यूटिंग करता था, मतलब गणना करता था। Its concept became the base for further development of computer. तो यही कॉन्सेप्ट जो है आगे कंप्यूटर जो बनते गया उस पर वही कॉन्सेप्ट काम किया, इसीलिए चार्ल्स बेबेज को फादर ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है। For this contribution to computing Charles Babbage is known as the father of computer. तो ये जो मशीन इन्होंने बनाया इसके लिए इनको फादर ऑफ कंप्यूटर का दर्जा दिया गया। उसके बाद एक लेडीज़ के बारे में दिया हुआ है, लेडी एडा लवलेस। तो इन्होंने पहला जो ऐसी लेडीज़ है जिन्होंने प्रोग्राम बनाया, जो सॉफ्टवेयर जो हम लोग चलाते हैं कंप्यूटर में कई सारे, सबसे पहली बार इन्होंने ही वो एप्लीकेशन प्रोग्राम जो है उसको बनाया और उसके बाद कई सारे प्रोग्राम फिर आने लगे। और इसके आगे दिया हुआ है ENIAC the electronic numerical integrator and calculator, मतलब इसका जो है यहाँ पे फुल फॉर्म दिया हुआ है, is officially said to be the first bulb based electronic computer. इसको जो चार्ल्स बेबेज ने मशीन बनाया था उसको थोड़ा डेवलप करके एनेक डिवाइस को बनाया गया और यह जो है लगभग लगभग कंप्यूटर के जैसा ही काम करता था। बल्ब बेस्ड, मतलब बल्ब बेस्ड के द्वारा बल्ब आधारित इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर यह बना। It was developed during 1943। इसको 1943 ईस्वी में ये डेवलप हुआ था, इसको बनाया गया था। और यह पेंसिल्वेनिया एक जगह है यूएसए में, तो वहाँ का एक इंजीनियरिंग कॉलेज है, उसके कई लोगों ने मिलकर इसको बनाया था।
एक टीम था इसको बनाने के लिए काम किया और इसमें कुछ लोग थे जैसे कि प्रोफेसर जॉन प्रेस्पर, इस तरह से नाम दिया हुआ है और, और भी यहाँ पे नाम दिया हुआ है, तो मतलब इतने लोगों ने मिलकर इसको बनाया। It was huge in size and consumed heavy electric power. ये बहुत बड़ा साइज का था और बहुत ज़्यादा बिजली खाता था। About 9000 vacuum tubes were use to run it. और इसको चालू होने के लिए इसमें कई सारे वैक्यूम ट्यूब्स लगा हुआ था, 19,000। एनेक वाज सो बिग, यह बहुत बड़ा था, that it required space of about, और इसको ये बहुत बड़ा होने के कारण ये बहुत बड़ा जगह को खा रहा था। 800 स्क्वायर फीट उसको रखने के लिए जगह चाहिए। टू अकोमोडेट इटसेल्फ, इसको रखने के लिए इतना बड़ा जगह की आवश्यकता था। और यहाँ पे इसका इस चैप्टर में जो हिस्ट्री दिया हुआ कंप्यूटर का, तो उसके बारे में यहाँ पे कंप्लीटली बतला दिया गया है। यहाँ पे फर्स्ट में दिया हुआ है 3000 बीसी सबसे पहले बना, तो 3000 बीसी में क्या बना, ये अबास्कस बना जो कि एक इजिप्टियन व्यक्ति ने बनाया था। और यहाँ पे 1617, 1617 यहाँ पे नेपियर ने जो बनाया था, नेपियर्स बोन, तो वो क्या नाम था उसका, जॉन नेपियर। उसके बाद यहाँ पे 1647 में पास्कल्स एड मशीन, यहाँ पे ब्लेज पास्कल इसका नाम था। इस तरह से पूरा हिस्ट्री लास्ट दिया हुआ है, एनेक जो मशीन बना वहाँ तक दिया हुआ है। इस तरह से इस टेबल में इस चैप्टर का पूरा सारांश बतला दिया है और यहाँ पे चैप्टर ख़त्म हो गया है। इसका क्वेश्चंस यहाँ पे दिया हुआ है, तो यहाँ पे ज़्यादातर तो भरा हुआ है, बच्चों ने भर दिया है पहले से, लेकिन यहाँ आपको हो सकता है साफ-साफ ना दिखे, इसीलिए मैंने सबका आंसर इसके बाद दे दिया है। यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स पहले दिया हुआ है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 में मैच द फॉलोइंग दिया हुआ है, क्वेश्चन नंबर 3 में दिया हुआ है इसको फुल फॉर्म में लिखना है, उस तरह से दिया हुआ है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 4 में दिया हुआ है मेंशन अबाउट द फर्स्ट, सबसे पहले किसने बनाया इसको, कैलकुलेटिंग डिवाइस को, और इस तरह से दिया हुआ है। उसके बाद question number 5 define the following, इसको बतलाना है कि किसे कहते हैं, इनपुट का क्या मतलब होता है, प्रोसेस का क्या मतलब होता है, आउटपुट का क्या मतलब होता है, what is a computer, computer किसे कहते हैं। इस तरह से क्वेश्चन नंबर 7 आगे दिया हुआ है। और question number 8, question number 9 differentiate between, दोनों के बीच अंतर बताना है। और लास्ट में दिया हुआ है एक इस तरह का पजल दिया हुआ है जिसके अंदर यहाँ पे बत-, बतला रहा है फाइंड 6 कैरेक्टरिस्टिक, मतलब 6 विशेषताओं का खोज करना है जो कंप्यूटर में होता है। यहाँ पे इसको आप अपने से खोज सकते हैं, आपको खोजने में मज़ा आएगा। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दे देता हूँ।
ये चैप्टर वन का question answer fill in the blanks, यहाँ पे डायरेक्ट इसका आंसर दिया गया है। मैच द फॉलोइंग, इसका भी डायरेक्ट आंसर दिया गया है। Question number three, expand this observation, तो इसका यहाँ पे क्वेश्चन में ये लिखा हुआ था सीपीयू और इसका फुल फॉर्म होता है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, इस तरह से सभी में दिया हुआ है। Question number four, mention about the first, यहाँ पे बतलाया गया है कि इसको सबसे पहले किसने बनाया, जैसे कि कैलकुलेटिंग डिवाइस, तो सबसे पहला कैलकुलेटिंग डिवाइस क्या था, पास्कलाइन, एडिंग मशीन, इस तरह से सारा दिया हुआ है। इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर, एनेक हो गया, प्रोग्रामर, सबसे पहला प्रोग्रामर जो था लेडी एडा लवलेस, और पंच्ड कार्ड किसने बनाया था, जोसेफ जे जैक्वार्ड, इस तरह से दिया हुआ है। Question number five, define the following, यहाँ पे डिफाइन करने के लिए कहा गया है इनपुट डिवाइस किसे कहते हैं। Input means feeding of raw data into the computer process, processing is the series of activities performed is the inside the CPU. इसके बाद आउटपुट दिया हुआ है, it is the result that a user finally receives from the computer through the output device. What is a computer? The computer is an electronic device that convert raw data into meaningful information. इसके आगे क्वेश्चन नंबर सेवन यहाँ दिया हुआ है, what are the different characteristics of a computer explain in brief. तो कंप्यूटर के कैरेक्टरिस्टिक, इसकी क्या-क्या विशेषताएं हैं इसके बारे में पूछा गया है। तो इसके सात विशेषताएं यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे इसको ज़्यादा अगर लिखते हैं, इसके बारे में डिटेल करते हैं तो ज़्यादा लंबा इसका आंसर हो जाएगा, इसीलिए एक सेंटेंस में मैंने इसको डिफाइन करके दिया हुआ है। जैसे कि स्पीड हो गया, स्पीड का लिखा हुआ है computer works at a very high speed. Diligence, computer never gets tired. Versatility, it can performs multiple jobs. Accuracy, it never makes mistakes. High storage capacity, it can store huge amount of data. Secrecy, it can also act like a safe vault. Calculation, it can do any type of calculation. As the father of computer and why? Charles Babbage is known as the father of computer because his concept became the base for further development of computer. और लास्ट क्वेश्चन है यहाँ पे डिफ्रेंशिएट बिटवीन, अंतर बतलाने के लिए कहा गया है analytic engine and difference engine. Analytic engine is the first automatic general purpose digital computing device, while difference engine was made for calculating and making mathematical tables. Pascaline and ENIAC. Pascaline was a calculating machine, whereas ENIAC was the first bulb based electronic computer. तो यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो गया है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो से थोड़ा भी हेल्प मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए और इसी तरह का और वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे।